दोस्तों, आज हम लोग बनाएँगे टेस्टी टेस्टी हांडी मटन। तो दोस्तों, इसे हम कोयले की आग पे नहीं, बल्कि घर के गैस चूल्हे पे बनाएँगे, वो भी बहुत आसान तरीके से। और बनने के बाद इसका टेस्ट बिल्कुल कोयले की आग के जैसा होगा, क्योंकि हम इसे मिट्टी के हांडी में बनाएँगे। और जैसा कि हम सबको पता है, मिट्टी के बर्तनों में बने खाने का स्वाद बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो दोस्तों, एक बार गैस चूल्हे पर हांडी मटन बना कर देखिएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट मटन बनकर तैयार है और बिल्कुल अच्छे से ये पक चुकी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं हांडी मटन बनाना। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन उसे भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं हांडी मटन बनाना। तो हांडी मटन बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे प्याज। तो मैंने एक के जी मटन लिया है और एक के जी मटन में हम लेंगे आठ सौ ग्राम प्याज। प्याज को बिल्कुल इस तरह पतले पतले स्लाइस में काट लेना है, बिल्कुल लच्छेदार प्याज काट लेना है। और अब हम प्याज को कढ़ाई में डाल देंगे, एक बड़े बर्तन में हमें इसे डाल देना है। अब हम ढाई सौ ग्राम के लगभग तेल गरम कर लेंगे। मैंने सरसों का तेल लिया है, इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तेल से इस तरह से धुआँ निकलने लगेगा तब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए अलग रख देंगे। और अब हम प्याज में डालेंगे दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, मिर्च की क्वांटिटी का बढ़ाया घटा भी सकते हैं, एक चम्मच हल्दी पाउडर और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच कूटी हुई अदरक और एक जावा लहसुन का, लहसुन की कलियों को अच्छी तरह से छील लेंगे और उसे डाल देंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल, जो हमने तेल गर्म किया था उसमें से हम थोड़ा सा तेल इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से प्याज के साथ मसाले को मिक्स कर देंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे मटन और इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। और अब मटन को भी अच्छी तरह से मसाले के साथ, प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से हाथों से इसे मिक्स करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं जिस तरह से मैं कर रही हूँ उसी तरह से आपको भी करना है। तो अच्छे से मिक्स हो चुका है और अब हम लेंगे हांडी और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल और तेल से अच्छी तरह से हांडी को ग्रीस कर लेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे साबुत तेज़पत्ता, चार पांच तेज़ पत्ता डालेंगे, सात आठ सूखी लाल मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला डालेंगे, खड़ा गरम मसाला लेंगे। इसमें छोटी इलायची है, बड़ी इलायची है, लौंग है, जायफल है, दालचीनी है, सभी चीज़ों का अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें मटन डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा करके सारे मटन को हांडी में डाल देंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। और मटन को हांडी में डालने के बाद इसमें हम बचे हुए तेल को डाल देंगे। जो तेल हमने गर्म किया था, जो भी तेल बचा हुआ है उसे हम इसमें डाल देंगे। इसमें हम दो तीन साबुत लहसुन डालेंगे। बनने के बाद इस लहसुन को खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। और अब हम हांडी को गैस पे चढ़ा देंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। अभी हम फ्लेम को हाई रखेंगे और अब हम इसके कोर पे, हांडी के कोर पे हम इस तरह से आटे का डो लगाएंगे।
जैसा हम रोटी बनाने के लिए डो लगाते हैं आटे का, वैसा ही डो हमें तैयार करना है और इस तरह से इसके कोर पे, हांडी के कोर पे डो को लगा देना है और अब हम इसे कवर कर देंगे। तो अच्छे तरह से इस ढक्कन को भी हमें आटे से इस तरह से लॉक कर देना है ताकि मटन अच्छे से पके। और पंद्रह मिनट के बाद हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे, बिल्कुल ही लो कर देना है जैसा कि आप देख सकते हैं। और अब हम लो फ्लेम पे इस मटन को दो घंटे के लिए पकाएँगे। और हर आधे घंटे के बाद हम मटन को बीच बीच में थोड़ा सा इस तरह से हिला देंगे ताकि मटन नीचे बैठे नहीं बर्तन के तल में और मटन अच्छे से पक जाए। तो हर आधे घंटे के बाद इस तरह से हम मटन को थोड़ा थोड़ा हिला देंगे और दो घंटे के लिए हम इसे लो फ्लेम पे पकने देंगे। तो दो घंटे के बाद अब हम इसे खोलकर चेक करेंगे। अभी हम गैस के फ्लेम को बंद नहीं करेंगे, पहले हम इसे खोलकर चेक कर लेते हैं। इस तरह से ऊपर से हम आटे को हटा देंगे और अब हम इसे चेक करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, परफेक्ट हांडी मटन बनकर तैयार है और कितना अच्छा इसमें कलर आया है, मटन भी अच्छे से पक चुका है। तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। तो दोस्तों देखा ना आपने गैस चूल्हे पे हांडी मटन बनाना कितना आसान है। तो आप इस हांडी मटन को कब बना रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अब मैं आपको इसे तोड़ कर दिखाती हूँ, मटन अच्छे से पक चुका है। तो दोस्तों अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं ऐसे इजी टेस्टी नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना अपने परिवार का ध्यान रखिए। Bye bye.